नमस्कार, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B.A Prog. Sem. 3rd English A B C, इन तीनों को आज की इस एक ही वीडियो में निपटा दूंगा मैं। देखो, आपका जो ये सिलेबस होता है english language through literature 2 है ये, क्योंकि 1 आपको सेकंड सेमेस्टर में पढ़ना होता है, and english fluency 2 and english proficiency 2, इन तीनों के अंदर बुक से कुछ भी नहीं आता। आपका जो सिलेबस है उसमें से ऐसा नहीं है कि एज इट इज सेम उठकर आ जाएगा। ग्रामर का पोर्शन होता है जो आपका लिटरेचर पार्ट रहता होता है, क्योंकि इसमें लिटरेचर ऐसा नहीं है कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर जैसे हम पढ़ा करते थे कि ये चैप्टर की स्टोरी है उससे उठकर कुछ क्वेश्चंस आएंगे, पर्टिकुलर कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होता, ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जिसमें पैराग्राफ पूछा जाता है आपसे, एंड पोस्ट वगैरह, फेसबुक पोस्ट, ट्विटर पोस्ट, कुछ ऐसे पोस्ट वगैरह फ्लुएंसी में और प्रोफिशिएंसी में पूछा जाता है आप सभी से। लेकिन english language through literature जो है इसमें आपको सिर्फ एक पैसेज दिया जाता है आपके सिलेबस में से, और उसी में से आपको आंसर ढूंढ कर लिखना होता है। तो इसमें कोई ऐसा पर्टिकुलर चीज़ नहीं है कि आपको मैं सिर्फ ये दे दूं और ये बोलूं कि बस ये रट के चले जाओ एग्जाम में आ जाएगा। इसमें आपको अपने अंडरस्टैंडिंग लेवल से चीज़ों को समझना है और पूछे गए पैसेज में से उसका आंसर देना है। अगर फिल द ब्लैंक्स है तो उसका आंसर देना है, डायलॉग्स हो गए, डिबेट्स हो गए, स्पीच हो गए, तो ऐसे ही कोई पूछा जाता है आपसे इन दोनों में। ये बिल्कुल ही अलग है, इसमें लिटरेचर का पोर्शन आता है, इसलिए इसको english language through literature के नाम से जाना जाता है। चलिए आपको मैं क्या करता हूँ, इन तीनों का ही फॉर्मेट बता देता हूँ, जिससे कि आपको फॉर्मेट समझ में आ जाए एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन फिर से बता देता हूँ मैं, जो मैं बताने जा रहा हूँ एज इट इज़ वो नहीं आएगा कि नहीं सेम वही क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपसे, मैं सिर्फ फॉर्मेट बता रहा हूँ आप सभी को। कहीं आप सभी इसको उल्टा ले लो और बोलो सर जो आपने PDF दिखाया था वो एग्जाम में नहीं आया, वो जस्ट फॉर्मेट है, आ भी सकता है सेम, लेकिन क्वेश्चन क्या है वो इंग्लिश में चेंज कर देंगे। अब मान लो कोई स्पीच है, इस बार कोविड पे आ गया, अगला बार करप्शन पे आ जाएगा, तो करंटली जो टॉपिक है उसी पे पूछा जाता है आप सभी से। तो चलिए एक बार मैं फॉर्मेट समझा देता हूँ ताकि आपको टॉपिक समझ में आ जाए। बाकी इन तीनों की जो नोट्स है इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए Telegram का, वहाँ पे ज्वाइन हो जाना ताकि आपको मैं नोट्स Telegram में सेंड कर दूँ। चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए अब हम जानते हैं एक एक करके इन तीनों का क्या है फॉर्मेट, कि एग्जाम में कैसे लिख कर आना है और क्या क्या आपसे पूछा जाने वाला है। सबसे पहले हम बात करते हैं english language through literature second का, एंड इसके बाद हम बात करेंगे english fluency, एंड इसके बाद है हमारे पास english proficiency. ठीक है, तीनों हमारे सामने हैं, लेकिन इनमें जो थोड़ा सा टफ माना जाता है क्योंकि इसके लिए आपको थोड़ा सा लिटरेचर पार्ट पढ़ना होता है, वो है हमारा english language through literature. इसमें ये आपके सामने कंटेंट्स जो आपके सिलेबस में दिए गए हैं, और इसमें से जो एग्जामिनेशन में आता है सबसे पहले पैसेज पूछा जाता है। अगर सेम हम english fluency में बात करें तो सेम इसमें भी यही होता है, सबसे पहला पैसेज ही होता है सभी में अगर आप देखोगे फ्लुएंसी में। और जो थर्ड हमारे पास है प्रोफिशिएंसी, इसमें भी सबसे पहला पैसेज होता है। कभी कभार क्या होता है कि ये इंटरचेंज कर देते हैं, यानी कि मान लो कि कभी कभार ये पैसेज को एक्सचेंज करके दे देते, लेकिन ये फर्स्ट क्वेश्चन पैसेज ही होता है। और पैसेज का फॉर्मेट आपको पता है क्या है, जैसा हमने इलेवेंथ ट्वेल्थ एंड अभी जो हम करते आ रहे हैं अपना हमारा जो ट्रेडिशन होता है, सबसे पहले पैसेज को हम रीड करते हैं और रीड करने के बाद उसी पैसेज में से उसका आंसर हमें देना होता है। लेकिन कभी कभार ध्यान रखना है आपको, पैसेज में से आपको ट्रू एंड फॉल्स भी पूछा जा सकता है। जैसे अगर आप देखोगे तो इसमें तो आपको सिंपल पैसेज को पढ़कर इसका आंसर देना है, लेकिन कभी कभार उस पैसेज को पढ़ने के बाद आपसे ट्रू एंड फॉल्स पूछा जाता है। देखो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे english fluency के अंदर क्या है, वही देखिए ट्रू एंड फॉल्स, इसमें सही कौन सा है और गलत कौन सा है ये बताना है। ये पूरा पैसेज सोशल मीडिया के इंपैक्ट पे आया हुआ है कि क्या इंपैक्ट पड़ता है चिल्ड्रन के ऊपर, ठीक है। तो जैसे आप इसको पढ़ोगे तो ईजिली समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी आपका पैसेज आता है, ऐसा नहीं है कि बहुत टफ आता है हम कर नहीं पाएंगे। स्टार्टिंग के दो चार लाइन पढ़ने से ही आपको पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो पहला होने वाला पैसेज, पैसेज पढ़ के उसका आपको आंसर देना होता है। And english language through literature में आपको सेकंड क्वेश्चन भी पैसेज ही आता है, लेकिन ये ध्यान रखना है ये पोएम में से पूछा जाता है, यानी कि जो आपके चैप्टर्स में, जो आपके सिलेबस के अंदर जो पोएम्स दिए गए हैं उन पोएम्स में से कुछ स्टैंजास के रूप में उठकर ये पैराग्राफ बना देते हैं और इस पैराग्राफ अंदर आपको सिंपल रीड करना है और इसके आंसर्स को ही आपसे ऑप्शन में पूछा जाता है और इसमें आपको आंसर इसका देना होता है, यानी कि ए बी सी डी में आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, इसका आंसर आपको इसमें से देना है। तो ऐसा नहीं होता इसके अंदर कि आपने सिलेबस नहीं पढ़ा तो नहीं कर पाओगे, कि अगर आपने अपने एग्जामिनेशन टाइम पे भी अगर जो आपसे क्वेश्चन दिया गया है पेपर में, आपने जस्ट ये पैसेज पढ़ लिया तो पूरा आंसर इस पैसेज में ही होता है, इसमें बाहर से कुछ भी नहीं आता, पूरा आंसर आपको पैसेज में से ही करना है। अब चाहे english proficiency है, ये देखिए आप english proficiency में भी सेकंड क्वेश्चन पैसेज है, और जो english fluency है इसके अंदर आपको बी पार्ट दिया गया है, यानी कि based on your reading of the passage, जो आपको ऊपर पैसेज दिया गया है आपको उसके बेस पे समरी बनाना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो सभी, यानी कि इन तीनों में से फर्स्ट और सेकंड जो क्वेश्चन है उन सब में पैसेज दिया गया है। english fluency में फर्स्ट और ए और बी दो पार्ट बना देंगे फर्स्ट क्वेश्चन में, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन सभी का पैसेज आता है, बस मेरा ये आपसे ये कहना है। एंड इसके बाद हमारा english language through जो literature है इसके अंदर आपको जो सेकंड क्वेश्चन है उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है इन सभी में आपसे पैसेज पूछा जाता है। और ये पैसेज ध्यान रखना है आपके बुक्स में से दी गई है और आपको क्या करना है, इन पैसेज को पढ़कर आपको इसका आंसर देना है। तो english language through literature totally book के ऊपर बेस्ड है। अगर आपने बुक पढ़ा हुआ है तो इजीली दे दोगे, अगर आपने बुक नहीं भी पढ़ा हुआ है एग्जाम्स में ये जो पैसेज आपसे दिए पूछे जाते हैं तो जस्ट आपको ये पैसेज को रीड करना है, इन्हीं पैसेज में से आपको आंसर्स को ढूंढकर आंसर आपको लिख देना है। मुश्किल से कह सकते हो आपकी दो से चार लाइन में इसका आंसर होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा भी आंसर नहीं होता है। एंड ये आपका हो गया english language through literature, पहला पैसेज वाला हो गया। एंड इसके बाद हम देखें english fluency के अंदर, तो आपसे ये पूछा गया है कि अभी आपने कुछ समय पहले ही आपने कोई मूवी देखी है और आप काफ़ी एक्साइटेड हो रहे हो भाई, आपको अपने फ्रेंड को बताना है, तो आपको इसमें यही बताना है कि एक फ्रेंड को आप कैसे बताते हो, आपको इसके ऊपर एक डायलॉग लिखना है। तो डायलॉग लिखने का फॉर्मेट क्या होता है, आपको दो जने को नाम लेना है, आप अपने आप को ले लो, एक आपका कोई फ्रेंड उसको ले लो, और ऐसे इसमें लिखो जैसे आप आपस में बातचीत कर रहे हो। आप कोई भी नाम ले लो, मान लो पर्सन ए है, पर्सन बी है। मान लो पर्सन ए ने कहा हेलो पर्सन बी से, है ना, how are you, why did you not come to our house last night, भाई हमारे घर क्यों नहीं आए, है ना, पिछले रात, यानी कि लास्ट नाइट। एंड फिर पर्सन बी ने अब जवाब दिया आई एम फाइन।
क्योंकि इसे पूछा गया था how are you, ठीक है। And last night I went to Walaka cinema hall to enjoy film, यानी कि ये इसलिए बता रहा है कि क्यों नहीं आया। तो आप देखोगे तो सिंपल जैसे नॉर्मली वेज में हम जैसे बातचीत करते हैं सेम ऐसे ही आपको डायलॉग लिखना होता है। तो ये डायलॉग आता है english fluency में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड। एंड इसके बाद हम बात करें english Proficiency में, तो इसमें आपको पैसेज आएगा, क्वेश्चन नंबर जो सेकंड है वो पैसेज आपसे पूछा जाता है। फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं, यानी कि ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन देते ही ये, अ, ऐसे ही क्वेश्चन जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। तो ईजी काफ़ी क्वेश्चन होता है और इसमें आप इजीली बना के लिख सकते हो। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पे जो english Proficiency है इसमें जो थर्ड क्वेश्चन होता है इसमें फिल इन द ब्लैंक्स पूछा जाता है आप सभी से। इसमें आपको ऑप्शन दिए जाते हैं, उन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको इसमें फिल करना है। जैसे the mother scolded the child for using improper या प्रॉपर लैंग्वेज। अगर जाहिर सी बात है कोई मम्मी किसी बच्चे को डांट रही है, स्कोल्डेड मतलब डांटना, तो जब कोई डांट रही है तो किस लिए डांटेगी, प्रॉपर लैंग्वेज से डांटेगी नहीं भाई, इम्प्रॉपर लैंग्वेज यूज़ करके तभी डांट रही होगी। इसलिए यहाँ पे क्या है, देखो कॉमन सेंस वाली बात है ये सारी, बिल्कुल ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी पेपर होता है ये, ठीक है। इसलिए यहाँ पे आप क्या आएगा, इम्प्रॉपर आएगा। तो इन सभी का आंसर भी मैंने आपको इसमें मेंशन कर दिया है ताकि आपको दिक्कत ना आए। एंड इसके बाद आप देखोगे तो बी पार्ट में आपको एडवर्टीजमेंट दिया जाता है। अब मान लो कोई चीज़ आपको हायर करना है किसी चीज़ के लिए, तो आपको इस तरीके से एडवर्टीजमेंट लिखना है। और ये एडवर्टीजमेंट वगैरह तो आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाई हुई है, सेम उस तरीके से लिखना होता है। तो जो प्रोफिशिएंसी है इसमें ग्रामर का पोर्शन आता है, जैसे कि लेटर हो गया एंड आपकी एडवर्टीजमेंट हो गया एंड इसमें डिबेट, डायलॉग, ये आपसे पूछे जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह, ठीक है। ये हो गया प्रोफिशिएंसी का, जिसमें आपको फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह भी आया हुआ है। लेकिन जो फ्लुएंसी है इसमें आपसे, अ, जैसे कोई रिसेंट आपने कोई मूवी वॉच करी है या आपसे ये पूछा जाता है कि डिबेट बताइए, ये आप पूछा जाता है आपसे फ्लुएंसी में, डिबेट आपको लिखना होता है। कोई भी टॉपिक दे दिया, जैसे कि मान लो टॉपिक दे दिया कि ऑनलाइन क्लासेस के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, तो देखो जैसे कि टॉपिक आया हुआ था लास्ट ईयर ही, तो मैंने इसको सॉल्व कर दिया यहाँ पे। तो ऑनलाइन क्लासेस के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है, आपको यहाँ पे एडवांटेज और डिसएडवांटेज के पॉइंट्स को यहाँ पे बताना है, ठीक है। एंड फ्लुएंसी में नेक्स्ट लेटर आता है। लेटर किस चीज़ पे आया है, मान लो कि एक न्यू मेंबर आपकी टीम में आया है और एज अ कोच आपको उस टीम मेंबर को एनकरेज करना है ताकि उसका साहस बढ़े, है ना, तो आपको इसके ऊपर एक लेटर लिखना है, letter to a new member of the team. तो इस तरीके से आपको एक लेटर लिखने का फॉर्मेट होता है ये, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना, बॉक्स में बंद कर देना, एक नए तरीके से आपको लेटर लिखना है ताकि, क्योंकि ये एनकरेजिंग लेटर है ना, इसमें आपको ज़्यादा उसमें नहीं बताना होता है, सिर्फ एनकरेज करने के लिए आप लिख रहे हो, वेलकम लेटर आप इसको कह सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिखना होता है english fluency के अंदर, ये आपसे पूछा जाता है, क्लियर है। एंड इसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो जस्ट एक इमेजिनेशन पे भी पूछ लिया जाता है, लेकिन ये अलग-अलग पैटर्न है, सभी का बता रहा हूँ। लास्ट ईयर ये क्वेश्चन आया हुआ था, इसमें क्या पूछा गया था, इसमें ये कहा गया था कि आपको एक ऐसा प्रिटेंड करना है, प्रिटेंड मतलब जस्ट एक इमेजिन करना है या एक, एक दिखावा टाइप में करना है। मान लो आप मॉर्निंग में उठे और आपके लिए कोई रूल्स नहीं है, कोई रेगुलेशन नहीं है और आप बिल्कुल ही फ्री हो, तो एक इमेजिनेशन करना है उस टाइम पे कैसा रहेगा माहौल।
तो इसमें बताना है कि अगर कोई बाउंडेशन नहीं होगा तो सिस्टम अनार्की हो जाएगा। अनार्की मतलब जहाँ पे कोई स्टेट कोई रूल ना हो और लोग किसी को भी मार काटने में लगे पड़े हैं, है ना, यहाँ पे दंगे हो सकते हैं। तो ऐसे में सिक्योरिटी फील लोग कैसे कर पाएंगे, तो जो जो यहाँ पे खतरे हो सकते हैं आपको उन पॉइंट्स को बताना है, और आपको कैसा लगेगा उस माहौल में आपको ये भी बताना है। तो इसके फ़ायदे और नुकसान, और ज़्यादातर डिसएडवांटेज ये है लोग डिसिप्लिन में नहीं रहेंगे, कोई भी किसी को भी हार्म कर देगा, कोई भी किसी को भी हार्म पहुँचा, जैसे कि ट्रैफिक लाइट्स सभी नेग्लेक्ट करेंगे, काफ़ी सारे एक्सीडेंट्स होने लग जाएंगे। तो इसमें कुछ यहाँ पे आपको इमेजिनेशन करके ये सारे पॉइंट्स इसमें बताना है, ठीक है। ये बात कर रहा हूँ मैं english fluency की, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारे पास जो सिक्स्थ क्वेश्चन है ये पंचुएशन पे आया हुआ है, जैसे फुल स्टॉप यूज़ करते हैं हम, कोमा, ब्रैकेट वगैरह, सेमी कोलम वगैरह, ये सब जो हम यूज़ करते हैं, इनका आपको यूज़ करते हुए पूरा एक सेंटेंस प्रॉपर तरीके से बनाना है। क्योंकि ये देखिए यहाँ पे एक पूरा सेंटेंस दिया गया है क्वेश्चन में, यहाँ पे कहीं पे भी कोमा वगैरह नहीं लगा हुआ। फिर मैंने इसको आंसर में लिख के दिखाया आपको कि यहाँ पे, यहाँ पे कोमा कहाँ लगाना है आप सभी को, है ना, यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा कहाँ लगाना है, क्वेश्चन मार्क कहाँ लगाना है, इस तरीके से आपको ये बनाना होता है। तो काफ़ी इजी होता है ये। अब ये इतना इजी है कि जस्ट अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा और बिना पढ़े एग्जाम में चले जाते हो तो बिल्कुल आराम से बना कर आ जाओगे दोस्त, कोई भी दिक्कत नहीं है इसके अंदर, ठीक है। एंड english fluency में एक लास्ट क्वेश्चन भी आ जाता है, एक फेसबुक पोस्ट लिखने को, मान लो कि आप अपने फ्रेंड को हैप्पी न्यू ईयर विशिंग कर रहे हो या इन्वाइट कर रहे हो सेलिब्रेट करने के लिए, तो जस्ट आपको ये फेसबुक के ऊपर पोस्ट लिखना है। तो जस्ट इस तरीके से एक टाइटल लिखकर और यहाँ पे क्लियर है, यहाँ पे तो फेसबुक पोस्ट हो गया। और आपको ये पता है कि सोशल मीडिया पे हम ट्रेंडिंग करवाने के लिए हम हैशटैग का यूज़ करते हैं, तो टॉपिक में हैशटैग जरूर यूज़ करना, जिससे ये लगे कि आप जो लिख रहे हो ये फेसबुक या ट्विटर का कोई पोस्ट है। तो इस तरीके से टीचर्स आराम से समझ जाएगा कि भाई हाँ आपको ये टॉपिक पता है, ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है और इजीली कॉमन सेंस यूज़ करके हम ये सब बना सकते हैं। ये देखिए जैसे कि लास्ट में क्वेश्चन आया हुआ है कि आपने कोई मूवी देखी है रिसेंटली में, आपको उस मूवी का रिव्यू देना है, जैसे कि मैंने दंगल मूवी लिख दिया है, तो आप किसी भी एक मूवी का अपने माइंड में ध्यान रख ले, चाहे के जी एफ हो चाहे जो भी मूवी है वट एवर, बस आपको ये पता होना चाहिए कि उसके बारे में आप कुछ लाइनें इंग्लिश में लिख सकते हो ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो ये सारी जो मैं बात कर रहा था ये सारी english fluency वाली बात है, ठीक है। तो यहाँ पे मूवी के बारे में ये सब के रिव्यू के बारे में क्वेश्चन आ जाता है। तो english Proficiency के अंदर और क्या क्या आपसे पूछा जा सकता है, चलिए एक बार मैं आपको ये भी बता देता हूँ। देखो फिल इन द ब्लैंक्स इसके अंदर ज़्यादातर आपसे यही आता है, ये आपको ध्यान रखना है। फिल इन द ब्लैंक्स बस, जिसमें आपको मोडाल्स और टेंस पे ग्रिप होनी चाहिए। मोडाल्स में अगर हम बात करें तो can, could, should, should have, must, need to, dare to, use to, how to, let, about to, अगर ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए हमारी, ताकि हम सेंटेंसेस को बना सके और इस तरीके से हम सिंपल इंग्लिश में यूज़ करते हुए इन चीज़ों को लिख सके। तो आपने एक चीज़ कॉमन ध्यान रखना है आपको, फ्लुएंसी में और प्रोफिशिएंसी में दोनों में लेटर का आता है, क्योंकि दोनों का फॉर्मेट होता है वो कहीं ना कहीं सेम ही होता है, इतना ज़्यादा इसमें डिफरेंट नहीं होता, ये आपको ध्यान रखना है। लेटर वगैरह का कुछ मैंने यहाँ पे आपको कुछ, अ, सॉल्व दिया हुआ है जिससे कि आपको दिक्कत ना आए। तो देखिए सेम क्वेश्चन इस तरीके से भी मूवी या वेब सीरीज रिव्यू के ऊपर आपसे, अ, प्रोफिशिएंसी में पूछा जा सकता है, फ्लुएंसी में भी आता ही आता है। तो मैंने क्या किया, इन नोट्स को अपने Telegram Channel में डाल दिया है। Telegram Channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, एक बार उसमें ज्वाइन हो जाइए, इस नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, कोई आपको पेमेंट नहीं करना होगा इस नोट्स के लिए, ठीक है, जिसमें आपको मैंने फॉर्मेट बताया हुआ है और आप जस्ट इसको समझ कर और इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि एग्जाम में अच्छा इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, मुझे इस तरीके से लिख कर आना होगा। फिर चाहे कितना ही घुमा कर दे दिया जाए आप इजीली लिख दोगे। देखो एंड में एक क्वेश्चन और आया हुआ है डायरी एंट्री पे। डायरी एंट्री मान लो आपने कहीं विजिट किया हो या आपकी कुछ फीलिंग्स है तो उसके ऊपर डायरी एंट्री करना होता है डेट और डे एंड टाइम डालकर, यहाँ पे डियर डायरी लिखकर फिर इसको स्टार्ट करना होता है। मान लो अपने ग्रैंडफादर के पास गए हो, ग्रैंड मदर के पास गए हो, आप ग-, कहीं शिमला घूमने गए हो, कहीं भी घूमने गए हो, तो आपकी जो यादें हैं उसको लेकर एक डायरी एंट्री आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये आपका डायरी एंट्री का पोर्शन हो गया। एंड फेसबुक पोस्ट जो मैंने आपको बताया प्रोफिशिएंसी और फ्लुएंसी दोनों में आता है। इस तरीके से प्रोफिशिएंसी और फ्लुएंसी का हमारा फॉर्मेट रहने वाला है। लेकिन english language through literature जो है इसमें तो आपको मैंने बता दिया बॉस, अगर आपने चैप्टर्स पढ़ रखा है तो मच बेटर है, नहीं पढ़ रखा तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में जैसा क्वेश्चन पूछा जाता है आप उसको पढ़कर भी आंसर इसका दे सकते हो। लेकिन मैंने आपको ये फिर भी नोट्स दे दिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो, चीज़ों को आप इजीली अंडरस्टैंडिंग लेवल पे भी बनाकर लिख पाओ। क्लियर है यहाँ पे? तो इस वीडियो के अंदर जस्ट मेरे को यही इन्फॉर्म करना था, बाकी इसमें ऐसा कुछ है नहीं जो ऐसा कंसेप्चुअल हो जो मुझे आपको डीपली समझाना हो। अगर ऐसा कोई ऐसा पॉइंट है या जिसमें आपको ऐसा लगता है कि मुझे ये चीज़ नहीं आता, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी इन तीनों में जो पैसेज है वो कहीं ना कहीं सिमिलर होता है और कुछ पोर्शन जो ग्रामर का है वो सिमिलर होता है। English language through literature, that means literature का पार्ट है, लिटरेचर में से पैसेज उठ कर आते हैं इसमें, ठीक है। बाकी फ्लुएंसी और प्रोफिशिएंसी तो टोटली ग्रामर पे बेस्ड है, ग्रामर मतलब जो राइटिंग सेक्शन होता है हमारा उस पर बेस्ड है ये, ठीक है। चलिए तो मिलूंगा आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो आपको कैसे लगी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, और प्लीज़ इस नोट्स को डाउनलोड कर लेना, Telegram में दिया हुआ है, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज नहीं है इसका। Telegram में ज्वाइन हो जाना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। प्यार बनाए रखना, नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ऑन कर लेना। मिलूंगा आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।